एवा केटलाक द्रिंक्स नी के जे द्रिंक्स उनड़ाने रूतुमा पीवा थी, आपणने डिहाइड्रेसन नी सामे फाइडो मड़े शे। उनड़ामा शरीरमा गणीबदी समस्याओ वधी जती होई छे। सवथी वदारेतो उनड़ामा पाणी पूर्ता प्रमाणमा पीवाई ते वातनु खास द्यान राखो पड़े छे। आपणने डिहाइड्रेसन सामे फाइडो मड़े शे। आपणा शरीरमा पूर्ता प्रमाणमा पाणी जोईए छे। ते मेरवी सकाई छे। अने डिहाइड्रेसन पन थतु नथी। तो कया छे आप पेणा ते विशेवी कते वात करिये। सव प्रथम वात करिये छांस नी। तो गर्मीना वाता वरणमा छांस पीवाथी सरीरने लू नथी लागती। भोजननी साथे नियमित छांस पीवी जोईए। एना कारणे गर्मीना कारणे थती समस्याओ दूर थाई छे। त्यारबाद वात करिये काकली अने फूदीनाना ज्यूस नी। तो उनाडामा काकली अने फूदीनानू ज्यूस पन शरीर माते फाइडा कारक छे। आ द्रिंक पाणी नी खामी होई तो तेने दूर करवामाटे नरियर पाणी पीवी जोईए। नरियर पीवा थी शरीर नेच्रली हाइडरेत रहे छे। तेना थी पाचन तंत्र पण सारी दिते काम करे छे अने शरीर दिटोक्स थाई छे। त्यार बाद वात करिये बिल्ली ना सर्बत तो बिल्ली पेत्र ना फर नू ज्यूस पीवु पण उनर आमा फाईडा कारक रहे छे। रोज एक गलास बिल्ली नू सर्बत पीवा थी। गर्मी ना दिवशो मा शरीर ने जरुडी एनरजी मडे छे। अने तेना थी कब ज्यात पण मते शे। त्यार बाद वात करिये सत् तु पण शरीर ने पाणी नी कमी पूरी करे छे। तेमा आइरन मैगनेशियम सहित ना पोशक तत्व होई छे। जरुडी उड़ जा आपे छे अने फीट पण राखे छे। आम अहीं जणाव्या ते पीणा नू सेवन करी ने तमे डिहाइड्रेशन सामे फाइदो मेर्वी इसको बच।